एक तरफ देश में नोटबंदी को लेकर कोहराम मचा है तो वहीं दूसरी तरफ एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है कि SBI ने शराब कारोबारी Vijay Mallya समेत तिरसठ कर्जदारों के करीब 7000 करोड़ रुपए के लोन को डूबा हुआ मान लिया है। SBI का कहना है कि माल्या उसका लोन चुकाने की स्थिति में नहीं है, इसलिए बैंक ने माल्या के लोन को डूबा हुआ मान लिया है। आपको बता दें कि तिरसठ डिफॉल्टरों की ये राशि कुल 100 डिफॉल्टरों का 80 फीसदी है। यह छूट बैंक की प्रक्रिया बैड लोन के अंतर्गत की गई है। सभी कंपनियों को बैंक ने विलफुल डिफॉल्टर घोषित कर दिया है। वहीं आज ये मुद्दा राज्यसभा में भी उछला। CPM नेता Sitaram Yachuri ने Modi सरकार पर हमला करते हुए कहा कि एक तरफ सरकार ब्लैक मनी पर रोक लगाने के नाम पर नोटों को बंद कर रही है, वहीं माल्या जैसे डिफॉल्टरों का कर्ज माफ किया जा रहा है। इसके जवाब में वित्त मंत्री Arun Jaitley ने कहा कि माल्या के कर्ज को माफ नहीं किया गया बल्कि राइट ऑफ किया गया है। जेटली ने कहा कि किसी भी लोन को राइट ऑफ करने का अर्थ बैंक द्वारा किसी संपत्ति को आय का स्रोत न मानने से होता है। वहीं दूसरी तरफ इस मुद्दे पर दिल्ली के सीएम अरविंद Kejriwal ने सरकार पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया कि यही डर था, लोगों की खून पसीने की कमाई बैंकों में जमा करा के ये अरबपतियों के लोन माफ कर देंगे, ये लो इन्होंने तो शुरू भी कर दिया। तो नोटबंदी से जहां सरकार काले धन पर लगाम लगाने की बात कर रही है, वहीं दूसरी तरफ माल्या को राहत देकर सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। जाहिर है कि विपक्षी दल इस मुद्दे पर सरकार को घेरने का एक भी मौका नहीं छोड़ेंगे। देखते रहिए DB Live.